आज बनाएंगे हम tamatar te Gaad, जो कि Kashmir में काफ़ी कॉमन एक रेसिपी है, टमाटो के साथ फ़िश पकाना। I am sure आप सबने खाई होगी और पसंद भी करते होंगे। तो इसके लिए हमने टमाटर लिए हैं एक किलो, जिनको हम अच्छे से प्रॉपरली वॉश करेंगे। अब हम इनको सेंटर में कट करने के बाद मिक्सर ग्राइंडर या फूड प्रोसेसर में डाल के प्यूरे बनाएंगे। टमाटो प्यूरे जो है वो जल्दी फ्राई हो जाती है और ईजी टू कुक होती है नॉर्मल होल टमाटोज़ के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे देखिए प्यूरी बन गई। अब मैं लूँगी मस्टर्ड ऑयल एक पैन में। मैंने ऑलरेडी फ़िश को कट करके रखा है और हल्दी और नमक से मैरिनेट कर दिया है। अब मैं उसको करूँगी फ्राई। ये देखिए मैरिनेशन लेकर तो फ़िश के पीसेस आप अच्छे से फ्राई करेंगे, पहले हाई फ्लेम पे ताकि एक साइड से हो जाए, फिर दोनों साइड से होने के बाद आप निकाल के रखेंगे सारे फ़िश के पीसेस प्लेट पे। फ़िश को आप ज़्यादा टर्न नहीं कीजिएगा जब वो फ्राई हो रही होगी एक साइड से, वरना ये टूट जाएगी। तो अब फ़िश फ्राई होने के बाद हम सेम मस्टर्ड ऑयल लेंगे एक कॉपर वेसल में। इसमें जब गर्म होगा तो इसमें मैं डाल दूँगी टमाटो की प्यूरी। तो टमाटर हमें अच्छे से फ्राई करने हैं। टमाटर कुक करने की यही एक ट्रिक होती है कि टमाटो कच्चे नहीं रहने चाहिए फ्राइंग के दौरान, वरना उनका फ्लेवर जो है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है। थोड़ा मिक्स करूँगी मैं यहाँ पे, फिर ऐड कर दूँगी साथ में ही नमक। नमक ऐड करने से टमाटर जो है वो पानी जल्दी छोड़ेंगे और जल्दी फ्राई हो जाएंगे। नमक एक चम्मच या टेस्ट के मुताबिक डाल दीजिएगा आप। साथ में ऐड कर देंगे यहाँ पे गार्लिक का पेस्ट। आप चाहे तो साबुत गार्लिक भी डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे अच्छे से और फ्राई होने देंगे। यहाँ पे देखिए टमाटर जो है वो थोड़े रिड्यूस हो चुके हैं। अब हम इस पे डालेंगे बाकी स्पाइसेस। पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक सीक्रेट स्पेशल इंग्रेडिएंट, यानी कि टमाटो केचप। टमाटो केचप से जो टमाटर है वो काफ़ी चटपटा और बहुत टेस्टी फ्लेवरफुल हो जाता है। आप ट्राई कीजिएगा कभी ज़रूर, एक चम्मच तक डालना, बड़ा चम्मच। तो यहाँ पे इसके बाद डालूँगी मैं खड़े मसाले। तो मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ी इलायची, तीन लौंग। साथ में मैं डालूँगी यहाँ पे छोटी इलायची दो तीन और आधी दालचीनी की स्टिक। इन स्पाइसेस के बाद डालूँगी मैं यहाँ पे लाल मिर्च एक चम्मच, साथ में डालेंगे यहाँ पे हल्दी आधी चम्मच, और जो फेनल सीड पाउडर होता है यानी कि सौंफ का पाउडर, वो डाल देंगे एक चम्मच। तो, तो ये बेसिक स्पाइसेस है Kashmiri कुकिंग के। इसके बाद डालूंगी मैं जिंजर पाउडर, वो हल्का सा ही ऐड करना चाहिए। यहाँ पे मैं एक एक्स्ट्रा स्पाइस डाल रही हूँ, धनिया का पाउडर, दानवल पाउडर, काफ़ी अच्छा फ्लेवर देता है ये हर करी में। अब सारे स्पाइसेस को आप मिक्स करेंगे और टमाटर के साथ फ्राई होने के लिए रख देंगे। पानी अभी हम ऐड नहीं करेंगे जब तक ना सारा तेल साइड्स पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसको फ्राई होने के लिए हम रख देंगे और तेल सारा साइड्स पे आ चुका है। आप देख सकते हैं टमाटर का कलर भी चेंज हुआ है। अब डालेंगे हम पानी। पानी उतना डालिएगा आप कि जितना आपको लगे कि फ़िश इसमें अच्छे से जो है वो इमर्स हो जाएगी। अब हम इसमें फ़िश के पीसेस ऐड करेंगे। फ्राइड फ़िश जो हमने रखी थी निकाल के प्लेट पे, वो सारे पीसेस ऐड कर देंगे।
और उबाल आने के लिए रख देंगे। तो जब इसमें पहला उबाल आ जाएगा, लिड ओपन रख कर ही फिर हम डालेंगे इसमें हल्की सी कसूरी मेथी या ड्राइड फेनुग्रीक लीव्स। ये ऑप्शनल है, लेकिन अच्छा फ्लेवर देता है टमाटर के साथ स्पेशली। अब रखेंगे हम लिड इसको कवर करके और टमाटर को रिड्यूस होने देंगे ताकि Fish भी सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर भी रिड्यूस हो चुके हैं और काफ़ी मज़े के बने हैं। ऊपर हम इनको गार्निश करेंगे फ्रेश कोरिएंडर के साथ। आप भी ज़रूर इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत मज़े की बनती है ये tamatar te Gaad यानी कि Fish और मछली। और हमें फीडबैक ज़रूर सेंड कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं यही सेम वीडियो Kashmiri में देखना तो आप मेरे फेसबुक पेज पे Kashmiri में भी देख सकते हैं।